हेलो दोस्तों, प्लस पॉइंट के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है Niket Shah. दोस्तों आप में से कई सारे लोग सर्किट रिपेयरिंग का काम करते हैं, जैसे कि एयर कंडीशन की सर्किट हो गई या वॉशिंग मशीन की सर्किट हो गई, या कोई आपने आरडीनो पे प्रोजेक्ट बनाया बहुत अच्छा खासा है लेकिन वो प्रॉब्लम आ रहा है, इन कोई भी सर्किट में प्रॉब्लम आ रहा है। तो ये प्रॉब्लम को ढूंढने के लिए आपको कई सारे electrical इक्विपमेंट्स की जरूरत पड़ती है, जैसे कि सीआरओ यानी कि Oscilloscope हो गया, सिग्नल जनरेटर हो गया या Voltmeter हो गया। ये जितने भी कंपोनेंट मैंने नाम दिए वो बहुत ही महंगे आते हैं, करेक्ट। तो इसका सॉल्यूशन क्या है आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। इसका सॉल्यूशन है ये, ये है आर्डिनो यूनो का माइक्रो कंट्रोलर। ये केवल 500 या 600 रुपए में मिलता है और इसकी मदद से आपका मतलब आर्डिनो यूनो को आप सीआरओ यानी कि कैथोड रे Oscilloscope के अंदर आप उसको ट्रांसफर कर सकते हैं, या सिग्नल जनरेटर आप बना सकते हैं, या Voltmeter भी इसको आप बना सकते हैं, वो भी फ्री में। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। जो लोग इस वीडियो को अंत तक देखेंगे उनको एक अमेज़न का फ्री वाउचर का भी एक नुस्खा दिया जाएगा। अमेज़न का फ्री वाउचर मिलेगा, वो भी 500 रुपए का। तो पसंद आएगा तो लाइक और Share करना ना भूले वीडियो को। तो चलिए देखते हैं ये आर्डिनो यूनो को हम लोग सीआरओ यानी कि Oscilloscope, सिग्नल जनरेटर या Voltmeter में ट्रांसफर कैसे कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल हम लोग सर्किट चेकिंग के लिए या कोई भी प्रॉब्लम आता है उसको ढूंढने के लिए कैसे करते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं।
तो उसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या पड़ेगा, गूगल प्ले स्टोर में जाता हूँ और एक ऐप डाउनलोड करता हूँ प्रायोगिक यूनो करके। ये मैंने ऐप ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया, मैं ओपन कर लेता हूँ इस ऐप को। अभी आप देख सकते हैं जैसे ही ऐप ओपन होगा तो उसमें काफ़ी सारे ऑप्शन आपको नज़र आ रहे हैं। उसमें जो मेन ऑप्शन है वो है फ्री माइक्रो कंट्रोलर लैब, जो आपको नज़र आ रहा है। इस पर आप क्लिक करोगे,
बटन दबाने पर आपको इस प्रकार की स्क्रीन नजर आएगी जिसमें काफ़ी सारे ऑप्शन सीआरओ के जैसे ही आपको नजर आ रहे हैं। और मैं इसको पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ, तो अभी आप टेंशन मत लीजिए, अभी पहले वीडियो देख लीजिए, उसके बाद में ये सब ऑप्शन को मैं बताऊंगा। अभी मैं क्या करता हूँ, इसके साथ में एक आर्डिनो यूनो बोर्ड लेके आऊँ, क्योंकि यूनो बोर्ड के जरिए हम लोग मोबाइल को कनेक्शन करेंगे। तो कनेक्शन कैसे होता है, तो सबसे पहले आपको ऐप डाउनलोड करना है। ऐप अगर आपको नहीं मिल रहा है गूगल प्ले स्टोर पे तो मैंने लिंक पे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दिया है, ठीक है। इसके बाद में आर्डिनो यूनो बोर्ड आप आसानी से कोई भी वेबसाइट से खरीद सकते हो, ये 400 से 500 रुपये का आ जाएगा। ये देखिए मैंने आर्डिनो यूनो बोर्ड लिया। इसके साथ में भी कनेक्शन की बात करें तो ओटीजी केबल आता है। ओटीजी केबल को आप मोबाइल के साथ में अटैच कर लीजिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पावर लाइट आ चुका है, यानी कि मेरे मोबाइल के साथ में कनेक्ट हो चुका है। नहीं हुआ तो आप यूएस ओटीपी थीथरिंग का जो ऑप्शन रहता है उसको चेक कर लीजिएगा। अभी ये इसमें जो यूनो फर्मवेयर दिख रहा है उस पर मैंने क्लिक किया। आप यहाँ पे फ्री लैब दिख के क्लिक करता हूँ तो मेरा जो ऐप है वो मेरे आर्डिनो यूनो कार्ड को डिटेक्ट करेगा और उसको इंस्टॉल कर देगा। जैसे इंस्टॉल कर देगा, सबसे पहले आर्डिनो के अंदर आप देख सकते हैं ये एनालॉग पिन है हमारी और दूसरी तरफ डिजिटल पिन है, करेक्ट। इसका ही इस्तेमाल हम लोग को पूरे इस ऐप के अंदर करना है। अभी होता क्या है कि इस ऐप के अंदर ये देखो आपको दिखाई दे रहा है ये वोल्टेज की पिन है, तो ये ए जीरो और ए वन की जो पिन है ये हमारे वोल्टेज को डिटेक्ट करने का काम करती है, जैसे कि आपको स्क्रीन में नजर आ रहा है। इसके अलावा आपको इंटरप्ट सिग्नल अगर आपको करना है तो डी एट वाली जो पिन है ये इंटरप्ट के लिए काम करती है। साथ ही साथ इसमें फॉलिंग एज और जो टॉप अप एज जिसको हम बोल सकते हैं, तो इसके बटन के जरिए आप उसको एड ऑन कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे क्लॉक सिग्नल जो है डी नाइन के जरिए आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं, जिसके ज़रिए स्क्वायर वेव वगैरह आपको जो सिग्नल्स है उसकी फ्रीक्वेंसी मिल जाएगी। और ये डिजिटल Oscilloscope डी फोर और डी फाइव पिन के जरिए हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। रन पे क्लिक करने पर ये जो है प्रोग्राम वो शुरू हो जाता है। अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने यहाँ पे कनेक्ट किया है डी नाइन और डी फोर को आपस में, तो यहाँ पे कुछ हमें डिजिटल सिग्नल्स अभी हमें बताना चाहिए क्योंकि क्लॉक पल्स रहता है हमारी आरडूइनो यूनो कार्ड के अंदर भी। तो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे क्लॉक पल्स जो है हमें यहाँ पे स्क्रीन में नजर आ रही है। स्विच है जो कि ये दोनों पिन जो है वो स्विचेस के ऊपर है, ये दोनों पिन एलईडीज़ के लिए कंट्रोल किया जा सकता है। तो दोस्तों इस तरह से इस्तेमाल होता है। अभी हम लोग क्या करते हैं, अलग-अलग प्रोजेक्ट के ऊपर इसका इस्तेमाल करके देखते हैं कि हम लोग फॉल्ट कैसे ढूंढे इसके अंदर से। तो सबसे पहले फॉल्ट ढूंढने के लिए मैंने क्या किया, एक प्रोजेक्ट रेडी लिया यहाँ पे ले लिया है, जो कि एक पंखा लगा है, एक मोटर के आईसी के साथ में हम लोग ने फ़ैन को अटैच किया, इसको स्पीड नियंत्रित कर रहे हैं तो ये पोटेंशियोमीटर के जरिए, ठीक है। तो पोटेंशियोमीटर जैसे ही हम लोग घुमाएंगे तो स्पीड को हम लोग नियंत्रित कर सकते हैं, कम या ज़्यादा हमारे हिसाब से कर सकते हैं। अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, हमारे ऐप के जरिए देखेंगे कि पीडब्ल्यूएम सिग्नल कैसे जनरेट कर रहा है, ये कैसे चल रहा है, ठीक है। तो ग्राउंड पिन को ग्राउंड पिन के साथ में कनेक्ट कर लिया है। हमारी जो वाइपर की पिन है उसको वोल्टेज पिन के साथ में यानी कि ए जीरो के साथ में हम लोग कनेक्ट कर रहे हैं ताकि हमें वोल्टेज भी नज़र आ रहा है। और हमारी जो डिजिटल पिन है वो हमारी डी फोर के साथ में हम लोग कनेक्ट कर देंगे। जैसे ही हम लोग कनेक्ट करेंगे और हमारे ऐप को चालू करेंगे तो आप देख सकते हैं कि वोल्टेज यहाँ पे दिखाई दे रहा है, साथ ही साथ कुछ यहाँ पे डिजिटल सिग्नल्स भी आपको नज़र आ रहे हैं। अभी जैसे जैसे पोटेंशियोमीटर को मैं एडजस्ट करता हूँ, हमारे डिजिटल सिग्नल्स की जो वेव फॉर्म्स है वो कम ज़्यादा उसके अकॉर्डिंगली हो रही है। तो इस तरीके से ये सबसे पहला प्रोजेक्ट हम लोग ने चेक किया। अभी नेक्स्ट प्रोजेक्ट में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे मैंने 8051 एक माइक्रो कंट्रोलर ले लिया, इसके अंदर इंटरप्ट सिग्नल को हम लोग इंटरप्ट करने वाले हैं, यानी कि इंसर्ट इंटरसेप्ट करेंगे, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, ये जो 8051 की खासियत कैसे, जैसे ही हम लोग इंटरप्ट सिग्नल इंसर्ट करेंगे तो यहाँ पे ग्रीन कलर की एक एलईडी है जो बंद चालू होगी। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, डी एट के साथ में मैंने एक कनेक्शन ज्वाइन कर लिया क्योंकि हमारे इंटरप्ट पिन है, और ये फॉलिंग एज पे मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही फॉलिंग एज पे मैं क्लिक करूँगा और इंटरप्ट सिग्नल पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है लाइट चालू हो रही है, करेक्ट। तो ये इंटरप्ट सिग्नल हम लोग 8051 माइक्रो कंट्रोलर पे भेज रहे हैं, तो ये हमारा जो माइक्रो कंट्रोलर वो इंटरप्ट सिग्नल को डिटेक्ट कर सकता है। इस तरह से कोई भी आपके प्रोजेक्ट के अंदर आप इंटरप्ट सिग्नल वगैरह डिटेक्ट करवा सकते हो ये सिंपल ऐप के जरिए। इसके बाद अगर हम लोग सेकंड देखेंगे तो मैंने एक सर्वो मोटर यहाँ पे लिया है। सर्वो मोटर को हम लोग ने आरडूइनो सॉरी आरडूइनो नैनो के साथ में अटैच किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आरडूइनो नैनो है और आरडूइनो यूनो को हमारे मोबाइल के साथ में अटैच किया है। अभी हम लोग क्या करते हैं, इसकी जो पीडब्ल्यूएम पिन की जो सिग्नल्स है वो हम लोग चेक करने की कोशिश करें तो डी फोर के साथ में हम लोग इसको कनेक्ट करेंगे इसकी डिजिटल पिन को, करेक्ट। तो जैसे ही हम लोग क्लिक करें और रन का बटन दबाए तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि 50 हर्ट्ज की ड्यूटी साइकिल आ रही है और हमारे यहाँ पे पीडब्ल्यूएम सिग्नल को दर्शा रहा है, करेक्ट। तो इस तरह से आप अनगिनत चीज़ें आप इससे कर सकते हैं। लेकिन इसमें एक ही दिक्कत है दोस्तों कि आपको अगर एनालॉग सिग्नल चेक करना है तो ये मेरा वीडियो है जिसपे यहाँ पे आई का आइकॉन है, उस पर क्लिक कीजिए तो ये वीडियो दिखाई देगा जिसमें एनालॉग सिग्नल को भी चेक करने का प्रोसेस आपको समझाया जाएगा।
दोस्तों अगर अमेजॉन फ्री फाइव हंड्रेड रुपीज़ के वाउचर की अगर मैं बात करूँ तो इसके लिए बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। आपको ये प्रायोगिक यूनो का जो ऐप है और ये जो वीडियो है ये दोनों को Share करना है। आपको यहाँ पे Share का बटन दिखाई दे रहा है, ये प्रायोगिक यूनो का ऐप का Share बटन है। ये वीडियो और साथ ही साथ इस ऐप को आपके दोस्तों के साथ में Share कीजिए, मेल के जरिए, WhatsApp के जरिए। जो व्यक्ति सबसे ज़्यादा बार इस ऐप को और हमारे वीडियो को Share करेगा उनका नाम हम लोग तीन हफ्ते के बाद अनाउंस करेंगे और उनको ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ का गिफ्ट वाउचर जो है अमेजोन का वो हम लोग फ्री में देंगे। इसके अलावा दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी अगर मैं दे दूं आप लोगों को तो दोस्तों हम लोग ने कई सारे Online Courses चालू कर दिए, जैसे laptop repairing, mobile repairing, electronics, electrical, solar energy जैसे कई सारे अनगिनत कोर्सेज चालू कर दिए। ये सब कोर्सेज करना है तो केवल मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना है, PlusPointTraining न्यू नाम का। ब्रैकेट में याद रखें कि न्यू नाम का ऐप है। ये डाउनलोड करने पर इसके ज़रिए आप अनगिनत कोर्सेज है, जो अभी तो फिलहाल 47 कोर्सेज है, लेकिन और भी हम लोग बहुत सारे नए नए कोर्सेज लाने वाले हैं और ये सब कोर्सेज आप बहुत ही आसान और कम से कम कीमत में कर सकते हो, वो भी प्रोफेशनल तरीके से। I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आ रहेगा। याद रखिए कि वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और Share करना ना भूलिए वीडियो को। अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो Subscribe का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए ताकि मेरे जो भी नए वीडियोस आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.